बच्चों, आज हम इस वीडियो में पद्मावत महाकाव्य से नागमती वियोग वर्णन नामक खंड को पढ़ेंगे। इससे पहले मैं बाकी पांच छंद का वीडियो बना चुका हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख लीजिएगा। उसी क्रम में आज हम आगे बढ़ते हैं, तो चलिए प्रारंभ करते हैं। भा भादो दूभर अति भारी, कैसे भौर रैनी अंधियारी। रानी नागमती अपने विरह व्यथा का वर्णन करते हुए अपने सखियों से कहती हैं कि भा बाधो, कि भादो का माह आ गया है, दुभर अति भारी, और दुभर अर्थात मुश्किल, और भादो के इस माह में जीवित रहना मुश्किल हो गया है। कैसे भौर रैनी अंधियारी, कैसे भौर अर्थात विदाऊंगी, रैनी मतलब रात, अंधियारी मतलब अंधेरा, मैं भादो की इस अंधेरी रात को अपने प्रियतम के बिना कैसे बिताऊंगी। मंदिर सुन पिव अनैत बसा, सेज नागिनी फिरी फिरी डसा। मंदिर सुन, मेरी मन मंदिर सोनी हो गई है। पिव अनैत बसा, पिव अर्थात प्रियतम, क्योंकि मेरे प्रियतम अनैते कहीं अन्यत्र जाकर बस गए हैं। सेज नागिन नाग फिरी फिरी डसा, मेरी सेज रात में नागिन बनकर फिरी फिरी डसा, बार बार मुझे डसती है। रहो अकेली गहे एक पाटी, नैन पसारी मरोह्य फाटी। रहो अकेली गह, गेह अर्थात घर, मैं घर में अकेली एक पाटी, पलंग की पाटी पकड़कर पड़ी रहती हूँ। नैन पसारी, नैन अर्थात नेत्र, पसारी मतलब खुलना, प्रियतम के इंतजार में मेरे नेत्र खुले रहते हैं। मरोह्य फाटी, मेरा हृदय फटा जाता है और मैं मरी जाती हूँ। आगे देखिए, चमक बिजू घन गर्जी तरासा। चमक बिजू चमकते हुए बिजली, घन गर्जी, घन अर्थात बादल, और गरजते हुए बादल मुझे डराते हैं। विरह काल होई, और यह विरह काल बनकर जीव गरासा, जीव अर्थात प्राण को गरासा हरण करना चाहता है। चमकते हुए बिजली और गरजते हुए बादल मुझे डराते हैं और यह विरह काल बनकर मेरे प्राणों को हरण करना चाहता है। बरसे मघा झकोरी झकोरी, नागमती कहती हैं, मघा एक नक्षत्र होता है, भादु के माह में आता है। बरसे मघा झकोरी झकोरी, कि माघ झकोरों के साथ बह रही है। मोर दुई नैन, और मेरी दोनों नेत्र चुए जसोरी, घर के ओरी के समान टपक रही है।
आगे देखिए, धनी सुखे भरे भादो माहा अभु न आए सिंचनही नाहा। नागमती कहती हैं कि धनी सुखे भरे भादो माहा, कि हे प्रिय आपकी पत्नी स्त्री, धनी अर्थात स्त्री, सुखे भरे भादो माहा, भादो के माह में सूख रही है, अभू न आए सिंचनही नहा, क्योंकि अभी तक आप इसे सींचने नहीं आए हैं। पुरवा लाग, अब तो पूर्वा नक्षत्र भी लग गई है। भूमि जलपूरी, और सारा संसार जल से डूब गया है, जलमग्न हो गया है। आक जवास भई तस झूरी, किंतु मैं आपके विरह के कारण आक और जवास के पौधों के भांति सूखती जा रही हूँ। आगे देखिए, थल जल भरे अपूर सब धरनी गगन मिली एक। नागमती कहती हैं कि हे प्रिय, थल जल भरे अपूर सब, सारा संसार जल से भर गया है। धरनी गगन मिली एक, धरनी अर्थात धरती, गगन अर्थात आकाश, मिली एक, धरती और आकाश मिलकर एक हो गए हैं। जनी जोबन अवगाह महदे बूढ़त प्यूटेक। जनी जोबन आपकी स्त्री, अवगाह महदे बूढ़त, बूढ़त अर्थात डूबना, आपकी स्त्री जोबन अर्थात यौवन के, अवगाह महदे बूढ़त, यौवन के अगाध जल में डूब रही है। प्यूटेक, हे प्रिय आप आकर टेक अर्थात सहारा दीजिए। आगे देखिए, लाग कुआर निर्जग घटा अभू आओ कंत तन लटा। अब कुआर का माह आ गया है। लाग कुआर, रानी नागमती कहती हैं कि लाग कुआर, हे प्रिय अब तो कुआर का माह लग गया है। नीर जग घटा, नीर अर्थात जल, जग घटा और संसार से जल घटने लगी हैं। अभू आओ कंत, हे प्रिय अब तो आप लौट आइए। तन लटा, आपके बिना मेरा शरीर क्षीण होता जा रहा है। तो ही देख पियो पुलहे कया, हे प्रिय तो ही देखे, आपके दर्शन करके पलुहे कया, मेरा यह शरीर फिर से पुलकित हो जाएगा। उतरा चितु, ऐसा लगता है कि आपका मन हमसे उतर गया है। बहुरी करी मया, आप हम पर मया अर्थात दया करके लौट आइए। चित्रा मित्र मीन घर आवा, अब तो चित्रा का, का चित्रा नक्षत्र का मित्र मीन भी घर आ गया है। पपीहा पीऊ पुकारत पावा, और पपीहा भी पीऊ पीऊ पुकारते हुए अपने प्रिय मेघ को प्राप्त कर लिया है। तो फिर आप क्यों नहीं आ रहे हैं।
हुआ अगस्त हस्ती घन गाजा, तुरे पलानी चढ़े रन राजा। हुआ अगस्त, हे प्रिय, आकाश में अगस्त तारे का उदय हो गया है। हस्ती घन गाजा, हस्ती और हाथी रूपी घन अर्थात बादल गाजा गरजने लगे हैं। तुरे पलानी चढ़े रन राजा, और राजा भी रण के लिए, रण रण के लिए, युद्ध के लिए घोड़े पर चढ़ गए हैं। स्वाति बूंद चातक मुख परे, स्वाति नक्षत्र की बूंद चातक मुख परे, चातक के मुख में पड़ गई है। समुद्र सीप मोती सब भरे, समुद्र सीप और मोतियों से भर गई है। सरवर सौरी हंस चली आए, तालाब में हंस फिर से लौट आए हैं। सारस कुरलही, सारस कलरव करने लगी है। खंजन दिखाए, खंजन पक्षी भी दिखाई देने लगे हैं। भा प्रगास कास बन भूले, भा प्रगास, भा अर्थात सूर्य, प्रगास अर्थात प्रकाश, सूर्य के प्रकाश से कांस बन फूले, कांस अर्थात बांस, बांस के फूल खिल गए हैं। कंत न फिरे विदेशी भूले, लेकिन मेरे प्रियतम जो विदेश गए हैं जाकर मुझे भूल ही गए हैं, न फिरे और अभी तक लौटकर नहीं आए हैं। आगे देखिए, रानी नागमती कहती हैं कि बिरह हस्ती तन सालो, कि हे प्रिय बिरह हस्ती, यह बिरह रूपी हाथी तन सालो मेरे शरीर को घायल कर रहा है। घायल करे चित चूरू, और मेरे शरीर को घायल करके चित्त चूरू मेरे हृदय को भी चूर चूर कर रहा है। वेगी आई पीयू, वेगी अर्थात शीघ्र ही, पीयू मतलब प्रियतम, हे प्रिय आप शीघ्र ही लौट आइए। बाजहू गाजहू, आप गर्जना करते हुए यह विरह रूपी हाथी से भिड़ जाइए। होई सदूर, यह हमसे दूर हो जाएगा। आगे देखिए, कार्तिक शरद चंद उजियारी, अब कार्तिक का माह आ गया है। रानी नागमती कहती हैं कि हे प्रिय, कार्तिक के माह में शरद पूर्णिमा में चंद उजियारी, चंद्रमा के प्रकाश से सारा संसार जग शीतल, सारा संसार शीतल हो रहा है। एक बार पुनः समझ लीजिए, बिरहणी नागमती कहती हैं कि हे प्रिय, कार्तिक के माह में शरद पूर्णिमा के चंद्रमा के प्रकाश से सारा संसार शीतल हो रहा है। हो बिरहे जरी, किंतु मैं आपके विरह में जल रही हूँ। चौदह करा चंद प्रकाशा, चंद्रमा चौदह कलाओं से परिपूर्ण होकर प्रगासा प्रकाशित हो रहा है। जनहु जरे सब धरती आकाशा, किंतु मुझे सब धरती आकाशा, किंतु मुझे धरती और आकाश सब जरे, सब जलती हुई प्रतीत हो रही है।
तन मन सेज करे अगिदाहू, तन मन सेज मेरी सेज अर्थात सया, तन और मन को करे अगिदाहू अग्निदाह बनकर जला रही है। मेरी सेज अग्निदाह बनकर मेरे तन मन को जला रही है। सब कह चंद, जिसे सब शीतल चांद कहते हैं, भयो मोहि राहु, वह मेरे लिए राहु प्रतीत हो रहा है। चहु खंड लगे अंधियारा, जो घर नहीं कंत पियारा। चहु खंड चारों दिशाओं में लागे अंधियारा, अंधेरा प्रतीत हो रहा है। हे प्रिय, मुझे चारों ओर संसार में अंधेरा ही प्रतीत हो रहा है। जो घर ना ही कंत पियारा, क्योंकि मेरे प्रियतम घर पर नहीं है। अबहु निठुर, हे निष्ठुर प्रिय, आओ यही बारा, इस बार तो आप लौट आइए। परब देवारी हुई संसारा, परब अर्थात पर्व त्यौहार, देवारी अर्थात दिवाली। हे निष्ठुर प्रिय, अब तो आप घर लौट आइए, क्योंकि सारा संसार दिवाली का पर्व मना रहा है। सखी झुमक गावे अंग मोरी, हमारी सखियाँ अंग मोरी अर्थात नृत्य करते हुए झुमक गावे, झुमक गा रही हैं। हो झुराओ, किंतु मैं विरह में झुलस रही हूँ, बिछड़ी मोरी जोड़ी, क्योंकि मेरी जोड़ी मुझसे बिछुड़ गई है। जेही घर पियू सो मनोरथ पूजा, मोह कह विरह सौती दुख दूजा। रानी नागमती कहती हैं कि जेही घर पियू, जिसके प्रियतम घर पर हैं, सो मनोरथ पूजा, उनकी मनोरथ पूर्ण है। मोह कह विरह, मुझे तो पहला दुख विरह का है, सौती दख दूजा, और दूसरा दुख सौत का हो रहा है। इनकी सौत वो पद्मावती, जिन्हें प्राप्त करने के लिए राजा रत्नसेन अपनी रानी नागमती को छोड़कर चले गए हैं। आगे देखिए, सखी माने तिहवार सब गाई देवारी खोली। रानी नागमती कहती हैं कि सखी माने तिहवार सब गाई, कि हमारी सखियाँ देवारी खेली, हमारी सखियाँ गाई गीत गाते हुए देवारी तिहवार, दिवाली की त्यौहार मना रही हैं। एक बार पुनः समझ लीजिए, रानी नागमती कहती हैं कि हमारी सखियाँ गीत गाते हुए दीपावली की पर्व मना रही हैं। हाँ का गावे कंत बिनु, किंतु मैं कंत बिनु अपने प्रियतम के बिना का गावे का गाऊं, रही छार सिर मेली, छार अर्थात राख, मैं तो सिर पर राख मलकर रह जाती हूँ, अर्थात मैं पछताती रह जाती हूँ। आगे देखिए, अब आ गया अगहन। बच्चों ये आप चाहें तो हमसे लाइव पढ़ सकते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जो आनंद आपको लाइव पढ़ने में आएगा ऐसे नहीं, तो अगर इच्छा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आगे देखिए, अगहन दिवस घटा निसी बाढ़ी। अब अगहन का माह आ गया है। रानी नागमती कहती हैं अगहन कि हे प्रिय, अब अगहन का माह आ गया है, दिवस घटा, दिन घटने लगी है, निसी बाढ़ी और रात बढ़ने लगी है। दुभर रैनी जाई किम गाढ़ी, दुभर अर्थात मुश्किल कठिन, रैनी अर्थात रात, जाई कैसे, गाढ़ी मतलब काली। मैं अगहन के इस काली रात को, मैं अगहन के इस काली रात को अपने प्रियतम के बिना कैसे बिताऊं। अब यही विरह दिवस भाराती, अब तो यह विरह के कारण दिवस भाराती, दिन भी रात्रि के समान प्रतीत हो रही हैं। जरो विरह जस दीपक बाती, मैं विरह में इस प्रकार जल रही हूँ, जरो विरह जस दीपक बाती, जैसे दीपक में बाती जलती है। कांपो हिया जनावे शिव, हे प्रिय शीत के कारण कांपे हिया, मेरा हृदय कांप रहा है, तो पे जाई हो संग पियो, मेरी यह शीत तभी जाएगी होई संग पियो, जब मेरे प्रियतम मेरे साथ रहेंगे। घर घर चीर रचे सब काहू, रानी नागमती कहती हैं कि प्रत्येक घरों में चीर अर्थात वस्त्र रचे सब काहू। रानी नागमती कहती हैं कि अगहन के इस माह में प्रत्येक घरों में नए नए वस्त्र बनाए जा रहे हैं। मोर रूप ले लेगा ना हो, लेकिन मेरा रूप रंग तो मेरे प्रियतम अपने साथ लेकर चले गए हैं। पलटी न बहुरा गाजो बिछोई, मेरे प्रियतम पलटी न बहुरा फिर लौट कर नहीं आए हैं, गाजो बिछोई जो मुझे छोड़कर गए हैं। तो इसको आप ऐसे समझिए कि मेरे प्रियतम जो मुझे छोड़कर गए हैं पुनः लौटकर नहीं आए हैं। अब हो फिरो, हे प्रिय अब तो आप लौट आइए, फिरे रंग सोई, आपके लौटने से मेरा खोया हुआ रंग लौट आएगा। वज्र अग्नि बिरहनी ही जरा, यह विरह वज्र अग्नि के समान ही जरा मेरे हृदय को जला रहा है। यह विरह वज्र अग्नि के समान मेरे हृदय को जला रहा है। सुलगी सुलगी दगदे होई छरा, और मेरा हृदय सुलग सुगल सुलग कर होई छरा राख होता जा रहा है। यह दुख दगध न जाने कंतु, मेरे एक दुख और कष्ट को न जाने कंतु मेरे प्रियतम नहीं जान रहे हैं। जोबन जन्म करे भस्मंतु, यह विरह मेरे यौवन और जीवन दोनों को जलाकर भस्म कर रहा है। आगे देखिए, रानी नागमती अपना संदेश किसी भी तरह अपने प्रियतम तक पहुंचाना चाहती है। तो देखिए, पीयूष कहेउ संदेशड़ा हे भौरा एकाग। रानी नागमती कहती हैं कि हे भौरा हे काग, पीयूषो कहो संदेशड़ा, तुम मेरे प्रियतम से जाकर यह संदेश कह देना कि सोधनी, कि आपकी स्त्री बिरहे जरी मुई, विरह में जलकर मर गई है, ते ही का धुआं हम लाग, और उसी का धुआं लगने से हम लोग काले हो गए हैं। वाह जायसी जी, कितना सुंदर वर्णन किए हैं। आगे देखिए, पूस जाड़ थर थर तन कांपा, सूरज जाई लंका दिसी चापा। अब यहाँ पूस का माह आ गया है। पूस जाड़, रानी नागमती कहती हैं कि पूस के इस माह में जाड़ ठंड के कारण थर थर तन कांपा, शरीर थरथरा कर कांप रहा है। एक बार पुनः समझ लीजिए, रानी नागमती कहती हैं कि पूस के इस माह में शरीर ठंड के कारण थरथरा कर कांप रहा है। सुरजू जाई लंका दिसी चापा, सुरजू अर्थात सूर्य, और सूर्य भी लंका दिसी, तो लंका लंका की दिशा की ओर, पश्चिम दिशा की ओर छिपता जा रहा है, और सूर्य भी पश्चिम दिशा की ओर छिपता जा रहा है। विरह बाढ़, विरह के बढ़ने से दारुण भासियु, यह शीत मेरे लिए दारुण भा अर्थात असहनीय हो गई है। कांपी कांपी मरो, मैं शीत से कांप कांप कर मरी जा रही हूँ। ले हरि जीव, यह शीत मेरे प्राणों को हरण कर लेगा। कंत कहाँ, हे प्रियतम आप कहाँ हो, लागो वही हीरे, आप मेरे समीप भी नहीं हो। पंथ अपार, आप तक पहुँचने का मार्ग भी बहुत दूर हो। सूझ नहीं निहरे, आप नज़दीक भी नहीं हो, समीप भी नहीं हो कि जो मैं आपको संदेश भेजकर बुला सकूँ। सौर सपेती आवे जूड़ी, सौर अर्थात कंबल, सपेती अर्थात रजाई। रानी नागमती कहती हैं कि शीत के इस माह में मुझे कंबल और रजाई देखकर आवे जूड़ी, जूड़ी चढ़ जाती है, अर्थात मेरे दांत कड़कड़ाने लगते हैं। जानहू सेज हिमंचल बूढ़ी, मानो हमारी सेज, मेरी सया हिमंचल बूढ़ी हिमालय में डूबी रहती है। चकई निसी बिछरे दिन मला, रानी नागमती कहती हैं कि मुझसे अधिक भाग्यवान तो वह चकई पक्षी है, निसी बिछुरे, जो अपने जोड़ी से रात में बिछुड़ कर दिन मिला, दिन में पुनः मिल जाती है। हौ दिन राती बिरह कोकिला, मैं तो रात दिन विरह में कोयल की भांति रट लगा रही हूँ।
रैनी अकेली साथ नहीं सखियाँ, रैनी अर्थात रात, मैं रात में अकेली रहती हूँ, साथ नहीं सखी, हमारी सखियाँ भी मेरे साथ नहीं रहती हैं। कैसे जिए बिछोही पंखी, मैं बिछड़ी पक्षी अपने प्रियतम के बिना कैसे जीवित रहूँ। विरह सचान भयो तन जाड़ा, तन जाड़ा शीत के कारण, जाड़ा अर्थात शीत के कारण, विरह यह विरह सचान भयो बाज बनकर जियत खाए, मुझे जीवित ही खा जाना चाहता है। एक बार पुनः समझ लीजिए, शीत के कारण यह विरह बाज बनकर मुझे खा जाना चाहता है। औ मुए न छाड़ा, तो फिर मुझे मरने पर क्या छोड़ेगा। आगे देखिए बच्चों, रक्त ढरा मासू गरा, रानी नागमती के रक्त रूपी आंसू बह गए हैं, रक्त आंसू बनकर बह गए हैं। मासू गरा, शरीर का मांस गल गया है। हाड़ भयु सब शंख, हड्डियां सूख कर सब शंख हो गई हैं। धनी सारस होई ररी मोई, धनी वह स्त्री नागमती सारस होई, सारस के समान ररी अपने प्रियतम का रट लगाते हुए मुई मर गई है। पीयू समेट ही पंख, अब उसके प्रिय आकर पंख को समेटेंगे। अब मैं अगला वीडियो नेक्स्ट पार्ट में बना दूंगा, क्योंकि यह वीडियो ज़्यादा लंबी हो जा रही है। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।